आज हम सीखेंगे बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हम एक पदी का एक अन्य एकपदी से विभाजन करना सीखेंगे। यदि बीजीय व्यंजक यानी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में एक या एक से अधिक पद हो जिसका गुणांक यानी कोएफिशिएंट शून्यतर हो और जिसके चरों की घात ऋणतर पूर्णांक यानी नॉन नेगेटिव इंटीजर हो, तो ऐसे व्यंजक बहुपद यानी पॉलिनोमियल कहलाते हैं, जैसे ये सभी बहुपद है। यदि किसी व्यंजक में सिर्फ एक ही पद हो तो इसे हम एकपदी यानी मोनोमियल कहते हैं। दो पदों वाले व्यंजक द्विपद यानी बाइनोमियल कहलाते हैं। तीन पदों वाला व्यंजक त्रिपद यानी ट्राइनोमियल कहलाता है और इसी प्रकार अन्य। कई स्थितियों में हमें किसी एक पदी को एक अन्य एक पदी से विभाजित करना पड़ता है। इन्हें कैसे विभाजित किया जाता है, इसे समझने के लिए चलिए एक रोचक उदाहरण देखें। हमें 15x का घन विभाजित 10x का वर्ग का परिणाम ज्ञात करना है। इसे हम इस प्रकार लिख सकते हैं। अब हम अंश और हर दोनों को गुणनखंडों के रूप में लिखेंगे। यहाँ हम 15x के घन को इस प्रकार और 10x के वर्ग को इस प्रकार लिख सकते हैं। यहाँ 5 गुणा x गुणा x अंश और हर दोनों में उभयनिष्ठ है, इसलिए हम इसे अंश और हर दोनों में काटेंगे। इस विधि को हम निरस्तीकरण यानी कैंसलेशन की विधि कहते हैं। इससे हमें 15x का घन विभाजित 10x का वर्ग का परिणाम प्राप्त होगा 3x बटे दो। चलिए एक और दिलचस्प उदाहरण ले। वीडियो रोककर आप 21x का घन y का वर्ग z को 7x का घन z से भाग दीजिए और परिणाम ज्ञात कीजिए। चलिए हम बताते हैं। हम 21x का घन y का वर्ग z को गुणनखंडों के रूप में इस प्रकार तथा 7x का घन z को गुणनखंडों के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं। अंश और हर के उभयनिष्ठ गुणनखंडों को काटने पर हमें विभाजन का परिणाम प्राप्त होगा 3y का वर्ग। अब आप किसी एक पदी को एक अन्य एक पदी से अवश्य विभाजित कर पाएंगे। तो आज हमने सीखा बीजीय व्यंजकों का विभाजन, जिसमें हम एक पदी का एक अन्य एक पदी से विभाजन करना सीखा। अगले वीडियो में हम बहुपद को एक एक पदी से विभाजित करना सीखेंगे।